नमस्कार साथियों, तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आपकी परीक्षाओं में करंट अफेयर्स से अच्छी सा अच्छी खासी संख्या में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फिर चाहे आप लोग UPSC की बात कर लीजिए, स्टेट PCS की बात कर लीजिए, या आप देखते होंगे कि राज्यों में भी तमाम एग्जाम होते हैं, पुलिस, दरोगा, आप देखते होंगे शिक्षक भर्ती होती रहती हैं, पटवारियों के लिए भर्ती होती रहती हैं, और आपका सेंट्रल लेवल पर भी एग्जाम होते हैं, SSC, Bank, Railway, इनमें भी करंट अफेयर्स से क्वेश्चंस आते हैं। और आपने देखा होगा कि हर हर महीने की हम लोग करंट अफेयर्स की जो भी घटनाएँ घटती हैं उस महीने में, उससे आपकी परीक्षाओं के लिए किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं उन पर बात कर लेते हैं। और एक बात और आपको बता देता हूँ, आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के ज़रूर देखिए, और मुझे लगता है कि आप लोगों की समझ में आएगा कि करंट अफेयर्स से आपकी परीक्षाओं में कितने क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और मंथली करंट अफेयर्स के नाम से आपको एक प्लेलिस्ट सूची मिल जाएगी, उसमें 2021 के आपके सभी महीनों के करंट अफेयर्स की घटनाएँ जो भी रही हैं उनसे संबंधित क्लास मिल जाएगी। और 2022 के आप देखिए जनवरी से लेकर आपकी अप्रैल तक जितने भी महीने हैं, चार महीने का करंट अफेयर्स आपको वहाँ मिल जाएगा। आज हम लोग मई महीने की बात कर लेते हैं। मई 2022 में जो घटनाएँ घटी हैं उनसे संबंधित आपकी परीक्षाओं में किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, किसे भारतीय थल सेना के नए उप प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? आप सभी जानते हैं कि देखिए हमारी वायुसेना होती है, थल सेना होती है, जल सेना होती है, क्योंकि आप देखिए कि हमें अपने देश की रक्षा चारों दिशाओं से एक तरह से करना है। आप सोच रहे हैं चाहे ऊपर हो चाहे नीचे हो, फिर चाहे आप देखिए कि आप लोग अगर भारत का map देखते होंगे तो अरब सागर में आप देखते हैं कि जल के जरिए भी हमारे देश में आतंकी घुस आते हैं, तो आप देखिए जल सेना हो गई। थल के जरिए आप देखते हैं पाकिस्तान से हमारी सीमा लगी हुई है, चाइना से हमारी सीमा लगी हुई है, और वायु सेना आप देख रहे हैं आजकल ड्रोन के जरिए भी हमले हो रहे हैं। तो इसमें lieutenant A P Singh, M K Jakhar, B S Raju, K K Saluja, तो इसमें आप देखेंगे बी एस राजू होंगे। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। क्या होगा? सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। और भारतीय सेना की अगर हम लोग बात करें ना तो एक अप्रैल अठारह सौ पंचानवे में इसकी स्थापना हो गई थी थल सेना की, और इसका मुख्यालय में आपको कहाँ देखने को मिलेगा? नई दिल्ली में देखने को मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस की बात हो रही है, दो मई, एक मई, तीस मई या सत्ताईस अप्रैल को। तो आप सभी जानते हैं कि एक मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस मनाया जाता है।
और इसे मनाने का यही उद्देश्य रहता है कि श्रमिकों के जो अधिकार हैं उनके बारे में जागरूकता फैल सके। और इससे पहले 1 मई 1886 को अमेरिका में एक आंदोलन से हुई थी इस शुरुआत। और इस आंदोलन के दौरान अमेरिका में मजदूर मजदूर काम करने के लिए 8 घंटे का समय निर्धारित किए जाने को लेकर आंदोलन चला था। और 1 मई 1886 के दिन मजदूर लोग रोजाना 15-15 घंटे काम कराए जाने और शोषण के खिलाफ सड़कों पर उतरे थे। कहाँ? अमेरिका में। आप देखिए कि एक तरह से मजदूरों से बहुत भयंकर तरीके से काम की लिया जाता है, तो उन्हीं की बात हो रही है और उन्हीं के लिए एक तरह से जागरूकता फैल सके, क्योंकि वो भी तो आप देख रहे हैं क्या हैं, मजदूर हैं। तो इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा, मजदूरों के भी अधिकार हैं। क्या है? अधिकार हैं, तो उनके भी कम से कम याद होने चाहिए उनके बारे में। और अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस की स्थापना अठारह सौ नवासी में समाजवादी समूह और ट्रेड यूनियन के अंतर्राष्ट्रीय संघ द्वारा ये 1886 में शिकागो में हुए हेमा हेमार्केट दंगों की याद और उनकी जिनकी जाने गई थी उनके सम्मान में की गई थी इसकी। 5 साल बाद अमेरिका में राष्ट्रपति ग्रोवर क्लीवलैंड ने कुछ राज्यों में 1 सितंबर को मजदूर दिवस मनाने के लिए कानून पर हस्ताक्षर किए थे, क्योंकि वह अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस के समाजसेवी इतिहास से असहज थे। क्या थे? असहज थे। और अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस को अठारह सौ नवासी में पेरिस में मजदूर और श्रमिकों के समर्थन में आयोजित एक बैठक में मानवता के आधिकारिक दिन के रूप में चिन्हित किया गया था। तो ये छोटी-छोटी बातें हैं, इनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जरूर मुझे लगता है कि इनके बारे में आप लोग याद रखिएगा। याद रख पाओगे या नहीं रख पाओगे? और भारत में देखें तो 1 मई 1923 को चेन्नई से मजदूर दिवस मनाने की शुरुआत हुई थी और लेबर किसान पार्टी ऑफ हिंदुस्तान की अध्यक्षता में ये फैसला लिया गया था। इस बैठक को कई सारे संगठन, सोशल पार्टी का भी समर्थन मिला था। क्या मिला था? समर्थन मिला था। तो जरूर इसके बारे में याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला इसमें क्या 1 मई लगाओगे, ठीक है, बी ऑप्शन आपका बिल्कुल। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन जीन Bank परियोजना स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य बना है? जीन Bank की बात हो रही है, राजस्थान या फिर गुजरात, महाराष्ट्र, उड़ीसा, कौन सा है इसमें? तो आपको बता दूं कि इसमें महाराष्ट्र देखने को मिलेगा। कहाँ रहा? कौन सा? महाराष्ट्र देखने को मिल जाएगा। तो इसके बारे में जरूर याद रखिएगा आप लोग। और महाराष्ट्र ने देश और लुप्तप्राय जानवरों, फसलों, समुद्री और जैविक प्रजातियों के संरक्षण के लिए जीन Bank परियोजना स्थापित की है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। महाराष्ट्र के बारे में बात करें, क्योंकि महाराष्ट्र भी काफ़ी आजकल देख रहे हैं आप लोग चर्चा में बना हुआ है। क्या? महाराष्ट्र। तो इसकी राजधानी मुंबई है। 1 मई 1960 में इसे राज्य बनाया गया था। और यहाँ आप वर्तमान में देखें तो उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री हैं। और आप देखते हैं विधानसभा में 288 सीटें हैं, विधान परिषद में 78 सीटें हैं, राज्यसभा में 19 सीटें हैं, लोकसभा में 48 सीटें हैं। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, एक मई दो हज़ार बाईस को किन दो राज्यों ने अपना स्थापना दिवस मनाया है? गुजरात महाराष्ट्र, गुजरात कर्नाटक, मध्य प्रदेश महाराष्ट्र, पंजाब हरियाणा। तो आप सभी जानते हैं कौन मना सकता है? गुजरात महाराष्ट्र, ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। महाराष्ट्र के बारे में बता चुका हूं, अब आप देखिए कि गुजरात के बारे में जान लीजिए। आप सभी जानते हैं कि जो हमारे प्रधानमंत्री मोदी साहब हैं, होम मिनिस्टर साहब हैं, गृह मंत्री अमित शाह साहब, ये दोनों लोग गुजरात से आते हैं। कहाँ से आते हैं? गुजरात से आते हैं। तो इनके बारे में जरूर याद रखिएगा। गुजरात की बात करें तो एक मई उन्नीस सौ साठ में इसे राज्य बनाया गया था। और आप देखेंगे यहाँ विधानसभा में एक सौ बयासी सीटें हैं, राज्यसभा में ग्यारह सीटें हैं, लोकसभा में आपकी छब्बीस सीटें हैं। भूपेंद्र भाई पटेल यहाँ के मुख्यमंत्री साहब हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कौन भारतीय मूल के व्यक्ति अमेरिका खुफिया एजेंसी के नए प्रमुख प्रौद्योगिकी अधिकारी बने हैं? बंसल शेरावत, अनंत त्रिपाठी, धीरज शुक्ला या फिर नंद मूलचंदानी। तो इसमें आप देखेंगे नंद मूलचंदानी ये भारतीय मूल के व्यक्ति हैं और अमेरिकी खुफिया एजेंसी के नए मुख्य प्रौद्योगिकी अधिकारी बने हैं। ठीक है, भारतीय मूल के आप देखिए एक दिन ऐसा आएगा कि पूरे पूरी दुनिया में भारतीय मूल के लोग दिखाई देंगे। किसे भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नए सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? राजेश अग्रवाल, मनीष गुप्ता, अनंत पांडे या तरुण कपूर को? तो यह तरुण कपूर है। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व अस्थमा दिवस कब मनाया जाता है? विश्व अस्थमा दिवस की बात हो रही है। ये आपका देखिए मई महीने के पहले रविवार को, या मई महीने के पहले मंगलवार को, मई महीने के पहले शुक्रवार को, या मई महीने के पहले शनिवार को। तो आप सभी जानते हैं कि मई महीने के पहले मंगलवार को मनाया जाता है। इसमें बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। क्या ऑप्शन? बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो ये भी आप लोग याद रखा करिएगा। और ग्लोबल इनिशिएटिव फॉर अस्थमा ने 2022 विश्व अस्थमा दिवस के लिए थीम रखी है, अस्थमा की देखभाल के अंतर को कम करना चुना गया था। तो इसमें ज़रूर याद रखिएगा। और कई लोग इससे पीड़ित रहते हैं, आप सभी जानते भी होंगे, समझदार होंगे। तो इस बार की थीम ज़रूर आप लोग याद रखिएगा। और इसके इतिहास की बात करें तो विश्व, पहला विश्व अस्थमा दिवस उन्नीस सौ अंठानवे में मनाया गया था। इसकी शुरुआत ग्लोबल इनिशिएटिव फॉर अस्थमा के एक प्यारे प्रयास के रूप में हुई थी। उन्नीस सौ तिरानवे में एक चिकित्सा दिशा निर्देशों की संगठन की स्थापना के रूप में की गई थी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। क्या रखोगे? याद रखोगे इसके बारे में, विश्व अस्थमा दिवस। और इसे मनाने का उद्देश्य यही रहता है कि आप देखिए विश्व भर में अस्थमा की बीमारी और पीड़ितों की देखभाल में के बारे में जागरूकता हो सके, क्या फैल सके, जागरूकता फैल सके। तो ये भी आप लोग जरूर याद रखा करिएगा।
चलिए आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन कह रहा है प्रतिवर्ष विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि मीडिया को लोकतंत्र का चौथा स्तंभ भी कहते हैं, लेकिन आज आजकल आप दे, लोग देख रहे हैं कि क्या हाल है मीडिया का, हमारे देश की मीडिया का खासकर आप सभी जानते होंगे। तो इसमें आप लोगों को एक मई, दो मई, तीन मई, चार मई, तो आप सभी जानते हैं कि क्या मई को, तीन मई को आपका क्या मनाया जाता है? विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस इस बार की थीम रखी गई है जर्नलिज्म अंडर डिजिटल सीज, ठीक है। और वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में यूनेस्को की जनरल कॉन्फ्रेंस की सिफारिश के बाद उन्नीस सौ तिरानवे में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस की घोषणा की थी। और यह दिवस उन्नीस सौ इक्यानवे में यूनेस्को द्वारा अपनाई गई विंडहोक उद्घोषणा को ही भी चिन्हित करता है। और उन्नीस सौ इक्यानवे में विंडहोक घोषणा एक मुक्त, स्वतंत्र स्वतंत्र और बहुलवादी प्रेस के विकास से संबंधित है। तो जरूर आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, जारी वर्ष दो हज़ार बाईस की विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? बताइए, इसमें हमें कौन सा स्थान मिला है? विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक की बात हो रही है। एक सौ तैंतीसवां, एक सौ उनतालीसवां, एक सौ सैंतालीसवां या एक सौ पचासवां? तो आप सभी जानते हैं कि एक सौ पचासवां मिला है, यानी कि हमारी स्थिति देखकर ही बुरी लगती है। आप देखेंगे तीन मई दो हज़ार बाईस को जब विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जा रहा था, तो उसी अवसर पर रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स द्वारा विश्व प्रेस स्वतंत्रता का सूचकांक का बीसवां संस्करण जारी किया गया है। एक सौ अस्सी देशों में भारत को एक सौ पचासवां स्थान मिला है। आप लोग इसे इस तरह से समझ सकते हैं कि मान लीजिए आपकी क्लास में आप देखिए कि एक सौ अस्सी बच्चे बैठे हुए हैं और उसमें से किसी का एक सौ पचासवां नंबर आता है, तो आप समझ सकते हैं कि उसकी स्थिति बुरी ही कहिए। आप लोग क्या कहिए, बुरी ही कहिए, कोई अच्छी स्थिति नहीं है। तो इसमें ये, ये भी याद रखिए। और आप देखें टॉप पर आपको नॉर्वे देखने को मिलेगा, डेनमार्क को दूसरा, स्वीडन को तीसरा स्थान मिला है और उत्तर कोरिया सबसे नीचे से टॉप कर रहा है। रूस को एक सौ पचपनवां स्थान मिला है, नेपाल को आपका पड़ोसी है उसे छिहत्तरवां स्थान मिला है, पाकिस्तान को एक सौ सत्तावनवां स्थान मिला है, श्रीलंका को एक सौ छियालीसवां, बांग्लादेश को एक सौ बासठवां, म्यांमार को एक सौ छिहत्तरवां और चीन को एक सौ पचहत्तरवां। तो आप लोग देखिए कोई भी रिपोर्ट आती है, कोई भी आप देखिए कि क्या आता है, सूचकांक आता है, इंडेक्स आता है, तो उसमें भारत की स्थिति आपको याद रखना है, टॉप पर कौन बना हुआ है उसे याद रखना है, नीचे से टॉप कौन कर रहा है उसे याद रखना है, इसे जारी कौन करता है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखा करिएगा। हमें आपको कितना एक सौ पचासवां स्थान मिला है हमें, ठीक है। और आप देखिए कि भारत में मीडिया की क्या स्थिति है, आप सभी लोग जानते भी हैं, तो इसमें आप लोग जरूर याद रखिए एक सौ पचासवां।
कौन सा वा? एक सौ पचासवां। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस राज्य की सरकार ने लोगों को घर बैठे सरकारी सेवाओं सरकारी सेवाओं हेतु मुख्यमंत्री मितान योजना शुरू की है? छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, केरल। तो आप सभी जानते हैं कि छत्तीसगढ़ के द्वारा की गई है। किसके? छत्तीसगढ़ के द्वारा। और वैसे आपको मालूम होना चाहिए कि छत्तीसगढ़ राज्य ने अपने राज्य के लोगों के लिए आप देखें मुख्यमंत्री मितान योजना शुरू की है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य लगभग सभी सरकारी सेवाओं को घर बैठे ही लोगों तक मुहैया कराया जा सके। और छत्तीसगढ़ को मालूम होना चाहिए कि मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ राज्य बना था। एक नवंबर सन 2000 की बात है, एक नवंबर सन 2000 की बात है। और आप देखेंगे यहाँ वर्तमान में कौन, भूपेश बघेल यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। विधानसभा में नब्बे सीटें हैं, राज्यसभा में पाँच सीटें हैं, लोकसभा में ग्यारह सीटें हैं। तो ये ये भी आप लोग याद रखिए। इसकी राजधानी क्या है? रायपुर इसकी राजधानी है। छत्तीसगढ़ होगा इसमें, ठीक है। किस फुटबॉल टीम ने हाल ही में संतोष ट्रॉफी 2022 का खिताब जीता है? बंगाल सर्विसेज या मेघालय, केरल? तो इसमें आप देखेंगे किसने? केरल है। और वैसे आपको मालूम होना चाहिए केरल कोई भी इंडेक्स आता है, कोई भी रिपोर्ट आता है, ऊपर से टॉप कर रहा होता है। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में इसे राज्य बनाया गया था। इसकी राजधानी तिरुवनंतपुरम है। यहाँ विधानसभा में 140 सीटें हैं, राज्यसभा में 9 सीटें हैं, लोकसभा में 20 सीटें हैं। तो इस तरह के किसी राज्य का भी बात होती है तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी भी रखा करिएगा। कौन व्यक्ति, कौन I W F junior विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय भारोत्तोलन बनी है? अंकिता चौधरी, रवीना नायक, हर्षदा गरुड़, सुस्मिता राव। तो ये आपको मालूम होना चाहिए कि हर्षदा गरुड़, ठीक है। तो ये भी आप लोग सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। सी ऑप्शन कैसा रहेगा? बिल्कुल सही रहेगा, आप लोग सी लगा देंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किसने विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2022 का खिताब जीता है? मार्क सेल्बी, रॉनी ओ सुलिवन, और आप देखेंगे सी है इसमें नेल रॉबर्टसन, स्टेफन माया मायागुरी। तो इसमें आप देखिए रॉनी ओ सुलीवन होंगी, यानी कि बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा, ठीक है। विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2022 की बात हो रही है। अगला क्वेश्चन है, कौन माउंट कंचनजंगा को फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला बनी है? ए दीप्ति सिन्हा, गीता सामोता, प्रियंका मोहिते, कमला बिश्नोई। तो प्रियंका मोहिते, आप सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। तो ये भी याद रखिएगा, कंचनजंगा के बारे में सुना है, विश्व की तीसरी सबसे ऊंची चोटी है और यह सिक्किम के उत्तर पश्चिमी भाग नेपाल की सीमा पर है, देखने को मिलेगा। आठ हज़ार पाँच सौ।
छियासी किलोमीटर इसकी लंबाई है। तो ये भी आप लोग याद रखा करिएगा। सिक्किम के बारे में भी कुछ बता देते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि सिक्किम एक छोटा सा राज्य है और सबसे छोटा जनसंख्या में भी है। और आप देखेंगे इसकी राजधानी क्या है, गंगटोक। और यहाँ विधानसभा में आपको बत्तीस सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में एक सीट है, तो छोटा सा राज्य है। और सिक्किम के बारे में एक और बात याद रखिए, इसकी सीमा आप देखेंगे कि राज्यों में बात करें तो केवल पश्चिम बंगाल से लगती है, नेपाल से भी इसकी सीमा लगती है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा, चाइना से भी लगती है, भूटान से लगती है, तीन देशों से इसकी सीमा लगती है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस राज्य से संबंधित मियान का बाड़ा रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर महेश नगर हॉल्ट किया गया? राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात। तो ये आपको देखने को मिलेगा राजस्थान। क्या? राजस्थान। और वैसे आपको मालूम होना चाहिए कि राजस्थान की बात करें तो आप देखेंगे इसकी राजधानी क्या है, जयपुर। और आप सभी जानते हैं कि क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य है। यहाँ विधानसभा में दो सौ सीटें हैं, राज्यसभा में दस सीटें हैं, लोकसभा में पच्चीस सीटें हैं। अशोक गहलोत यहाँ के मुख्यमंत्री साहब हैं। क्या है? मुख्यमंत्री साहब हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किसे वर्ष दो हज़ार बाईस का विश्व खाद्य पुरस्कार दिया गया है? विश्व खाद्य पुरस्कार की बात हो रही है। Zenith Axela, Tony Robinson, Rifa Hazlewood, Cynthia Rosen Rosenzweig. तो इसमें आप देखेंगे सिंथिया रोसेनजवेग, ठीक है, यानी कि आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। इसमें डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। प्रतिवर्ष विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है, किस तारीख को मनाते हैं? विश्व रेड क्रॉस दिवस की बात हो रही है। ए पाँच मई, छः सात मई, आठ मई, नौ मई, या आप देखिए कि आपका कब मनाया जाता है, तो आठ मई को मनाया जाता है विश्व रेड क्रॉस दिवस। और आठ मई को दिवस मनाया जाता है। और जो इसके संस्थापक थे आप देखिए जॉन हैरी डेनेट का जन्म अठारह सौ अट्ठाईस में हुआ था, इसलिए उनकी जन्म दिन यानी कि आठ मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस के रूप में मनाए जाते हैं। तो इसके बारे में जरूर याद रखा करिएगा, विश्व रेड क्रॉस दिवस। इस तरह के क्वेश्चंस भी आजकल काफ़ी पूछ रहा है, क्या कर लेते हैं, पूछ लेता है। और चलिए आगे चलते हैं हम लोग, इसमें सी ऑप्शन लगा देना। कौन व्यक्ति मोटरसाइकिल विनिर्माता कंपनी टीवीएस मोटर के नए प्रबंध निदेशक बने हैं? टीवीएस आप लोग गाड़ी सुने होंगे। तो इसमें आप देखेंगे कौन है, आकाश रावत या कमल पटनायक, या आप देखेंगे गणेश मावी या सुदर्शन वैनु, या आप देखेंगे डी ऑप्शन ही होगा सुदर्शन टीवीएस, ठीक है।
टीवीएस मोटर कंपनी है ना, उसी की बात हो रही है। इसका हेडक्वार्टर चेन्नई में है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। प्रतिवर्ष पूरे भारत में मातृ दिवस कब मनाया जाता है? मातृ दिवस की बात हो रही है, मदर्स डे। मई के दूसरे रविवार को, मई महीने के दूसरे मंगलवार को, मई महीने के शनिवार को दूसरे, मई महीने के दूसरे बुधवार को। तो ये मई महीने के आप देखेंगे दूसरे रविवार को मनाई जाती है, यानी कि ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्या ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। इस बार आठ मई को पड़ा है और पूरे भारत में मातृ दिवस के रूप में मनाते हैं। और आपको बता दूं कि ये दिवस को प्रतिवर्ष माँ के सम्मान में मई के दूसरे रविवार को मनाया जाता है। और ध्यान रहें कि इसकी शुरुआत एना जार्विस ने की थी। इस दिवस को की शुरुआत एना जार्विस की माँ एन रिफ्स जार्विस करना चाहती थी। उनका मकसद माताओं के लिए एक ऐसे दिन की शुरुआत करना था जिन पर अत, जिस दिन अतुलनीय सेवा के लिए माताओं को सम्मानित किया जा सके। ठीक है, तो इसमें ए ऑप्शन रहेगा। प्रतिवर्ष विश्व थैलेसीमिया दिवस कब मनाया जाता है? थैलेसीमिया दिवस की बात हो रही है। पाँच मई, आठ मई, नौ मई, दस मई, तो ये आठ मई को मनाया जाता है। विश्व थैलेसीमिया दिवस कब मनाते हैं? आठ मई को मनाते हैं। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है इसमें। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखा करिएगा। और आप देखेंगे कि आठ मई को लोगों को रक्त संबंधी इस बीमारी के प्रति जागरूकता करने के उद्देश्य से मनाया जाता है। और ध्यान रहे, थैलेसीमिया बच्चों को उनके माता पिता से मिलने वाली अनुवांशिक रक्त रोग है। इस रोग की पहचान बच्चे में तीन माह के में ही हो हो पाती है। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगले क्या है थे। और बी इस बार की थीम क्या रखी गई है? बी अवेयर शेयर केयर, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। किस राज्य की सरकार ने तेज सरकार ने केंद्र जेल में बंद कैदियों के लिए जेवहाला नामक ऋण योजना शुरू की है? राजस्थान, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश। तो इसमें आप देखें कि कौन कर सकता है, महाराष्ट्र करेगा। तो इसमें आप लोग ए ऑप्शन बिल्कुल, क्या डी ऑप्शन बिल्कुल सही लगाएंगे। डी ऑप्शन कैसा है? बिल्कुल सही है इसमें, महाराष्ट्र सरकार ने की है। महाराष्ट्र सरकार ने राज्य की विभिन्न जिलों में सजा काट रहे कैदियों के लिए जियोहाला नामक एक ऋण योजना शुरू की है। आपको बता दूं कि महाराष्ट्र राज्य सरकार सहकारी Bank इस नई क्रेडिट योजना की पेश कर, कर रही है, कर रहा है। यह क्रेडिट योजना भारत के कैदियों के लिए शुरू की गई अपनी तरह की पहली योजना है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस भारतीय पत्रकार को मरने के बाद पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है?
रोहित सरदाना, राधाकृष्ण मुरलीधर, दानिश सिद्दीकी, अंजन बंदोपाध्याय। तो दानिश सिद्दीकी हैं और आप सभी इनके बारे में जानते हो भी होंगे। पत्रकारिता और कला के क्षेत्र में पुलित्जर पुरस्कारों की घोषणा हुई थी। इस बार भारतीय जो अदनान अभी अबीदी, सना इरशाद मट्टू, अमित देव का नाम शामिल, जबकि राइटर्स के दिवंगत दानिश सिद्दीकी को यह अवार्ड मारने के बाद दिया गया है। और दानिश की तालिबान और अफगान सेना के संघर्ष के दौरान उनकी मौत हुई थी। जब आपने देखा है अफगानिस्तान में जो संघर्ष चल रहा था उसी दौरान। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस किस टेनिस खिलाड़ी ने मैड्रिड ओपन 2022 पुरुष एकल का खिताब जीता है? मैड्रिड ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? नोवाक जोकोविच, Carlos Alcaraz, Alexander Zverev, Daniil Medvedev. तो कार्लोस अल्कारेज होंगे। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। कौन व्यक्ति इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के नए सचिव बने हैं? अलकेश कुमार शर्मा, ऋषभनाथ गोल्डा, विमलेश सिंह दरोगा, अरुण पाल पंडा। तो ये आप देखेंगे अलकेश कुमार शर्मा, अलकेश कुमार शर्मा, ए ऑप्शन बिल्कुल सही है इसमें। प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस नेशनल टेक्नोलॉजी डे कब मनाया जाता है? तो इसके बारे में बताइए। ग्यारह मई, बारह मई, दस मई, चौदह मई। तो ग्यारह मई को मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस के रूप में। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस। इनसे भी क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार। ग्यारह मई को मनाया जाता है, ग्यारह मई। और इसकी बार की अगर हम लोग थीम की बात करें तो आप देखेंगे कि थीम रखी गई है कि क्या रखी गई, टिकाऊ भव-, टिकाऊ भविष्य के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी में एक एक दृष्टिकोण। ठीक है, तो ये भी आप लोग ग्यारह मई उन्नीस सौ अंठानवे को भारत ने पोखरण में सफलतापूर्वक परमाणु परीक्षण की एक श्रृंखला को अंजाम देकर एक बड़ी तकनीकी हासिल की थी। इस दिन पहले स्वदेशी विमान हंसा तीन का परीक्षण किया गया था और आज इस दिन के में त्रिशूल मिसाइल का भी सफल परीक्षण हुआ था। तो चलिए आप लोग याद रखिए कि तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने ग्यारह मई को हर साल प्रौद्योगिकी राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाने की घोषणा की थी, ग्यारह मई को। अगला क्वेश्चन, कौन मिड डे मील के साथ सरकारी स्कूलों में नाश्ता देने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? बताइए कौन होगा आप अंदाज से? तो तमिलनाडु, उड़ीसा, राजस्थान, पंजाब। तो तमिलनाडु होगा इसमें। क्या होगा? तमिलनाडु होगा। और तमिलनाडु की राजधानी क्या है? चेन्नई है। आप सभी को मालूम होना चाहिए क्या है, चेन्नई है। भरतनाट्यम सुने हैं आप लोग, यहीं से जुड़ा हुआ है। और अब विधानसभा में दो सौ पैंतीस सीटें हैं, राज्यसभा में अठारह सीटें हैं, लोकसभा में उनतालीस सीटें हैं। तो ये एम के स्टालिन यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। तो ये भी आप लोग, दक्षिण भारत का राज्य है।
अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध व्यक्तित्व शिव कुमार शर्मा का चौरासी वर्ष की उम्र में इनकी डेथ हो गई। एक किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे बताइए? संगीतकार थे, वैज्ञानिक थे, गणितज्ञ थे, अभिनेता थे। तो आप सभी जानते हैं क्या थे ये? थे क्या थे ये? संतूर वादक थे, यानी कि संगीतकार थे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस शहर में भारत का पहला बायोगैस से चलने वाला ईवी चार्जिंग स्टेशन शुरू हुआ है? जोधपुर, गुरुग्राम, मुंबई, देहरादून। तो ये मुंबई में हुआ है। कहाँ? मुंबई में। वित्तीय राजधानी भी तो कहते हैं मुंबई को। कौन भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त नियुक्त किए गए हैं बताइए? अविचल चतुर्वेदी, राजीव कुमार, कल्पेश निगम, जीशान मोहम्मद। तो आप सभी जानते हैं कौन? राजीव कुमार। इलेक्शन राजीव कुमार इसके नियुक्त किए गए हैं। बी ऑप्शन सही है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की बात हो रही है। और आपको एक और बात बता देता हूँ मैं, पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में से इसकी स्थापना हुई थी इलेक्शन कमीशन, भारतीय निर्वाचन आयोग की। और आपको देखना चाहिए क्या, क्या देखना चाहिए? अनुच्छेद तीन सौ चौबीस आप लोग पढ़ेंगे तो चुनाव आयोग से संबंधित है। और एक बात और याद रखिए, इसमें जो चुनाव होता है ना, विधानसभा, लोकसभा, विधान परिषद, राज्यसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, इसकी देखभाल करता है। और जो आपके राज्य में स्थानीय चुनाव होते हैं उनके लिए हर राज्य में अपना एक चुनाव आयोग होता है। उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश निर्वाचन आयोग, मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग, जो आप देखेंगे सरपंची, प्रधानी, आपके नगर पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम का चुनाव करवाता है। तो ये भी याद रखिए। रानिल विक्रमसिंघे भारत के किस पड़ोसी राज्य के नए प्रधानमंत्री बने हैं? श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश, भूटान। तो आप सभी जानते हैं कि श्रीलंका के बने हैं। कहाँ? श्रीलंका के बने हैं। और दक्षिण एशिया में ही आपको हिंद महासागर में देखने को मिलेगा, हमारा पड़ोसी है। और श्री, इसकी राजधानी श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टी है। विधायी राजधानी कोलंबो आपकी कार्यकारी और न्यायिक राजधानी है। तो इसमें आप लोग ये ऑप्शन बिल्कुल सही रहेंगे। आप देखिए भारी आर्थिक संकट से गुजर रहा है और हम लोग काफ़ी इसकी मदद भी कर रहे हैं। कौन फ्रांस की फैशन कंपनी लुइस वुइटन की पहली भारतीय ब्रांड एम्बेसडर बनी है? और इसमें आप देखेंगे अनुष्का शर्मा, दीपिका पादुकोण, आलिया भट्ट, कंगना रनौत, तो पा, दीपिका पादुकोण होंगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन व्यक्ति एरिया एयर इंडिया के नए सीईओ, प्रबंधक और प्रबंध निदेशक नियुक्त किए गए हैं? ये आप देखें Martin Joseph, Peter Hensworth, Campbell Wilson, Adam Charles. तो कैंपबेल विल्सन होंगे। तो ये भी आप लोग इसमें याद रखिए, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। एयर इंडिया आप समझ रहे हैं, उन्नीस सौ बत्तीस में इसकी स्थापना हुई थी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की नई अध्यक्ष के रूप में किसकी नियुक्ति हुई बताइए। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा सीबीएसई की बात हो रही है कि नई अध्यक्ष के रूप में किसकी नियुक्ति हुई है? ये आप देखेंगे राधिका झा, शुभांगी मल्होत्रा, निधि छिब्बर, अरुणा चक्रधर। तो बताइए कौन होंगे? तो इसमें निधि छिब्बर होंगी। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या कह रहा है अगला क्वेश्चन है, किसने वर्ष 2022 का टेम्पलटन पुरस्कार जीता है? Frank Wilczek, Tom Jackson, Max Keedy, James Clark. तो फ्रैंक विलजैक होंगे, इसमें ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्या है? ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। किस खिलाड़ी खाड़ी देश के राष्ट्रपति शेख खलीफा बिन जायद अल नाहयान का तिहत्तर वर्ष की उम्र में डेथ हो गई है? You UAE, Qatar, Bahrain, Oman. तो आप सभी जानते हैं कि संयुक्त अरब अमीरात की बात हो रही है, अबू धाबी इसकी कैपिटल है, तो इसी की इसी के राष्ट्रपति की मौत हो गई है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। किस देश से संबंधित पूर्व क्रिकेटर एंडी साइमंड्स का छियालीस वर्ष की उम्र में डेथ हो गई? इंग्लैंड के थे या ये ऑस्ट्रेलिया के थे, न्यूजीलैंड के, अफ्रीका के? तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि ये थे ऑस्ट्रेलिया के। कहाँ के? ऑस्ट्रेलिया के। तो इनका नाम जरूर याद रखिएगा, एंड्रयू साइमंड्स। ठीक है। किस देश की बैडमिंटन टीम ने थॉमस कप 2022 का जीता है? चीन, इंडोनेशिया, मलेशिया, भारत। तो पहली बार भारत ने जीता है, समझ रहे हैं, तो बड़ी खुशी की बात है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। मानिक शाह किस राज्य के मुख्यमंत्री बने हैं बताइए? सिक्किम, त्रिपुरा, मणिपुर, गुजरात। तो त्रिपुरा के बने हैं। कहाँ के? त्रिपुरा के। हाल ही में चुनाव हुआ था ना, अगरतला इसकी राजधानी है। विधानसभा में साठ सीटें हैं, राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में दो सीटें हैं यहाँ। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद जरूर रखिएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, शेख मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान किस खाड़ी देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? यूएई, कतर, ओमान, बहरीन। तो यूएई के बने हैं। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है इसमें। ए ऑप्शन कैसा है? बिल्कुल सही है। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? पंद्रह मई, सोलह मई, सत्रह मई, अठारह मई। तो ये आपको मालूम होना चाहिए कि पंद्रह मई को मनाया जाता है। कब? पंद्रह मई को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस फैमिली डे मनाया जाता है। तो इसके बारे में जरूर याद रखा करिएगा, पंद्रह मई। तो इसके बारे में क्या है कि क्वेश्चंस कई बार किसी भी तरह के क्वेश्चंस, आजकल आप देख रहे हैं कि परीक्षाओं में आपको फंसाने के लिए कोई भी क्वेश्चंस पूछ लेता है कभी भी। और भाई देखिए, परिवार मिलजुल के रहता है तो मुझे लगता है कि काफ़ी अच्छी बात होती है। और परिवार की उपयोगिता को देखते हुए संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इस दिन को विश्व स्तर पर मनाने का का फैसला किया था। और पहली बार विश्व परिसर परिवार दिवस उन्नीस सौ चौरानवे में मनाया गया था। ठीक है, तो ये भी आप लोग, हालांकि इसकी नींव उन्नीस सौ नवासी में रख दी गई थी। कब? उन्नीस सौ नवासी में। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं बिना टाइम गवाए, बिना टाइम गवाए। और इसकी इस बार की थीम और याद रखिएगा। देखिए, परिवार और शहरीकरण इस बार की थीम रखी गई है।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस राज्य में भारत के पहले अमृत महोत्सव अमृत सरोवर का उद्घाटन किया गया है? अमृत सरोवर, ये आप देखिए पंजाब या फिर आप देखेंगे उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, हरियाणा, तो आप सभी को मालूम होना चाहिए उत्तर प्रदेश। और वैसे आपको बता दूं उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है और राजनीति की दृष्टि से भी काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है। यहाँ विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में आपकी 80 सीटें हैं। योगी आदित्यनाथ यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। ठीक है, कौन महिला फ्रांस की नई प्रधानमंत्री बनी है? फ्रांस की पहली महिला की नई प्रधानमंत्री, कौन महिला फ्रांस की नई प्रधानमंत्री बनी है? मरियम अल अल-खोमरी, टोक्यो सेफी, टोकिया सेफी, एलिजाबेथ बॉर्न, कैथरीन टास्का। तो इसके बारे में पेरिस इसकी राजधानी है, सभी जानते हैं आप लोग। तो एलिजाबेथ बॉर्न होंगी, इसमें आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। सी ऑप्शन कैसा रहेगा? बिल्कुल सही रहेगा, इसमें कोई दोहरा नहीं है। अगला क्वेश्चन है, हसन शेख महमूद किस देश के नए राष्ट्रपति के रूप में चुने गए हैं? इथोपिया, सोमालिया, केन्या, यमन। कहाँ के चुने गए हैं? ये आप देखेंगे चुने गए हैं सोमालिया के। कहाँ के? सोमालिया के नए राष्ट्रपति। तो ये भी आप लोग, सोमालिया की राजधानी क्या है? मगादिसु। क्या है? मगादिसु। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और आपको ये इसकी राजधानी मोगादिसु, मोगादिसु, बड़ा अजीब। चलिए खैर सोमालिया इसमें लगा दीजिए बी ऑप्शन। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, हसन शेख महमूद किस देश के नए राष्ट्रपति के रूप में चुने गए हैं? हसन शेख महमूद किस देश के? सोमालिया के। ये बता चुका हूं, हसन सोमालिया के। ठीक है, प्रतिवर्ष विश्व रक्त चाप दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? विश्व रक्तचाप दिवस की बात हो रही है, 18 मई, 14 मई, 17 मई, 19 मई। तो बताइए किस दिन मनाया जाता है? तो आप सभी जानते हैं कि 17 मई को। कब? 17 मई को विश्व रक्त रक्तचाप दिवस एक तरह से मनाया जाता है। और इस बार की थीम की अगर बात करें हम लोग तो प्रतिवर्ष, प्रतिवर्ष सत्रह, प्रत्येक वर्ष 17 मई को विश्व भर में विश्व रक्तचाप दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे। और 2022 के लिए विश्व उच्च रक्तदाब दिवस की थीम अपने रक्तचाप को सही तरीके से मापें, इसे नियंत्रित रखें, नियंत्रित करें और अधिक समय तक जीवित रहें, इस बार की थीम रखी गई थी, जरूर आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति भारत के प्रमुख शेयर बाजार बीएसई के नए चेयरमैन बने हैं? बीएसई क्या आप लोग नाम सुने हो? इसके नए चेयरमैन बने हैं और S S Mundra, M Swamina, N Swaminathan, L Chidambaram, K K Saluja. और बीएसई स्टॉक एक्सचेंज कंपनी है, आप सभी जानते हैं, फॉर्मरली बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। इसकी स्थापना 9 जुलाई 1875 में, सबसे पुरानी है लगभग। तो इसमें आप देखेंगे एस एस मुंद्रा होंगे, ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने कि कौन व्यक्ति भारतीय एयरलाइन कंपनी इंडिगो के नए सीईओ बने हैं? इंडिगो के Mark Jenis, Ganesh Gautam, Peter Elbers, Rajiv Shukla. तो आप देखेंगे पीटर्स एल्बर्स होंगे, सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। इंडिगो 2006 में इसकी स्थापना हुई थी, हेडक्वार्टर गुरुग्राम में देखने को मिलेगा, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष विश्व मधुमक्खी दिवस किस तारीख को मनाते हैं? 19 मई, 20 मई, 22 मई या 16 मई? विश्व मधुमक्खी दिवस की बात हो रही है तो ये 20 मई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 20 मई को मनाया जाता है। और इस बार की थीम रखी गई बी इंगेज्ड, मधुमक्खियों और मधुमक्खी पालन प्रणालियों की विविधता का जश्न मनाना, इस बार की थीम रखी गई है। तो इसके बारे में जरूर याद रखिएगा। क्या रखिएगा? जरूर याद रखिएगा। मधुमक्खियां सबसे महत्वपूर्ण पराग कणों में से एक है जो खाद्य खाद्य सुरक्षा, टिकाऊ कृषि और विविधता सुनिश्चित करती हैं। तो चलिए छोटी छोटी बातें हैं, तो इसमें क्या लगाओगे बताइए कुछ? 20 मई, बी ऑप्शन आपको मालूम हुआ करे तो आप लोगों के पास स्वतंत्रता है, आप लोग नीचे कमेंट में लिख सकते हैं। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस किस महीने की किस तारीख को मनाया जाता है? मई महीने की किस तारीख को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस? तो 21 मई को मनाया जाता है। कब? 21 मई को ये मनाया जाता है। चाय दिवस आप लोग सुने हैं, तो उसी की बात हो रही है। पन, ये, ये आपको 21 मई को अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस मनाया जाता है। चाय पीने के भी कई लोग शौकीन होंगे बड़े, हैं क्या नहीं है? साल दो पहला अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस 2005 में भारत की राजधानी दिल्ली में आयोजित किया गया था। साल 2015 में भारत सरकार भारत सरकार ने संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन को इस दिन को विश्व स्तर पर विस्तारित करने का प्रस्ताव दिया था। यह दिन मई, मई महीने के में मनाया जाता है क्योंकि यह साल वह महीना वह महीना है जिसमें अधिकांश देशों में चाय का उत्पादन शुरू हो जाता है। चाय दिवस, शौकीन होते हैं ना चाय के। अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस कब मनाया जाता है? 21 तारीख को, ठीक है। एंथनी एल एल्बनीस किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? ये ऑस्ट्रेलिया के बने हैं। किसके? ऑस्ट्रेलिया के बने हैं। ब्राजील, न्यूजीलैंड, इजराइल, तो ऑस्ट्रेलिया के। कैनबेरा कैनबेरा इसकी राजधानी है, तो ये भी आप लोग याद रखा करिएगा। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप भी गए हो आप लोग कभी? कैनबरा इसकी राजधानी है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति पीएम मोदी के नए निजी सचिव नियुक्त किए गए हैं? जितेंद्र शाह, विवेक कुमार, अजीत खन्ना, ऋषभ नागर। तो विवेक कुमार है। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। बी ऑप्शन कैसा है? बिल्कुल सही है। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस की बात हो रही है, ये 22 मई, 23 मई, 25 मई या 20 मई। तो ये आप सभी जानते हैं कि देखिए जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? ये आपको मनाया जाता है 22 मई को। कब? 22 मई को मनाया जाता है। तो इसके बारे में जरूर याद रखिएगा, 22 मई। और 2022 में इसकी थीम क्या रखी गई है? इसकी थीम रखी गई है कि सभी जीवन के लिए एक साझा भविष्य का निर्माण करें। तो इसके बारे में जरूर याद रखिएगा आप लोग। जब पहली बार संयुक्त राष्ट्र महासभा की दूसरी समिति द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे के अंत में उन्नीस, उनतीस सितंबर, उनतीस दिसंबर, माफ करिए, उनतीस दिसंबर जैव विविधता के सम्मेलन के लागू होने की तिथि को बनाया गया था और तब इसे अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता के रूप में नामित किया गया था। जैविक विविधता का कन्वेंशन के सहमत पाठ को अपनाने के लिए सम्मेलन नैरोबी अंतिम अधिनियम आपका देखेंगे 22 मई उन्नीस सौ बानवे को कन्वेंशन के पाठ को अपनाने के का, का स्मरण के लिए दिसंबर दो हज़ार, दो हज़ार में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 22 मई को आईडीबी के रूप में अपनाया था, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस। तो इसे भी याद रखिएगा, कब? 22 मई को। अगला किस पुरुष क्रिकेटर को अप्रैल 2022 के लिए ICC player of the month award मिला है? ये आप देखें कि कौन है? David Warner, Pat Cummins, Keshav Maharaj, KL Rahul. तो केशव महाराज होंगे इसमें। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है इसमें। क्या है? सी ऑप्शन आपका बिल्कुल एक नंबर सही है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किसे दिल्ली का नया उपराज्यपाल एलजी नियुक्त किया है? और वैसे आपको बता दूं, देखिए दिल्ली में उपराज्यपाल की तरह आप देखेंगे दिल्ली में राज्यपाल होता, क्या हुआ है? राज्यपाल बाकी राज्यों में देखते हैं ना, तो उसी तरह आप उपराज्यपाल दिल्ली में देखते हैं। लेकिन दिल्ली के जो उपराज्यपाल होता है ये आप देखिए कि राज्यपाल से शक्तिशाली होता है, ये भी याद रखिएगा। और तभी तो आप देखते हैं कि दिल्ली के मुख्यमंत्री और इनके बीच उपराज्यपाल के बीच तनातनी चलती रहती है। आदित्य सिंह चोपड़ा, विनय कुमार सक्सेना और आपके हैं जिग्नेश कुमार गौतम, कृपाल, कृपाल सिंह पटेल। तो ये विनय कुमार सक्सेना होंगे। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। 22 मई 2022 को, 22 मई 2012 को भारत में, पूरे भारत में राजा राम मोहन राय की कौन सी जयंती मनाई गई? दो सौ पचासवीं, दो सौ सत्तावनवीं, दो सौ उनहत्तरवीं, दो सौ पचहत्तरवीं। राजा राम मोहन राय के बारे में आप लोग जानते भी होंगे। दो सौ पचासवीं मनाई गई है। आप सभी को मालूम होगा कि 22 मई उन्नीस सत्रह सौ बहत्तर में इनका जन्म हुआ था और 27 सितंबर 1833 में इनकी डेथ हो गई थी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। भारत के एक सामाजिक और धार्मिक सुधारक थे, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। कौन प्रथम महिला भारतीय आर्मी में कॉम्बैट एविएटर के रूप में शामिल हुई हैं? अनीता खन्ना, नीलम फोगाट, सुषमा कार्तिक, अभिलाषा बराक। तो अभिलाषा बराक होंगी इसमें। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। डब्ल्यू ई एफ द्वारा जारी ट्रैवल टूरिज्म डेवलपमेंट 2021 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तैंतालीसवां, उनसठवां, या आप देखिएगा कि आपका चौवनवा, उनसठवां। तो ये आप देखेंगे कितना भाव मिला है, बताइए कुछ। ये आप मिला है चौवनवा। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्या है? सी ऑप्शन बिल्कुल सही है इसमें। पर्यट भारत पर्यटन विकास सूचकांक में चौवनवा स्थान है भारत का, तो ये जरूर याद रखिएगा आप लोग। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। फिलहाल कौन बुकर पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय लेखिका बन गई हैं? अस्मिता आप्टे, अनीता झा, दिव्या चौहान, गीतांजलि श्री। तो आप देखेंगे गीतांजलि श्री होंगी। कौन होंगी? गीतांजलि श्री। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। डी ऑप्शन क्या होगा? बिल्कुल सही होगा। बारह जून उन्नीस सौ सत्तावन में इनका मैनपुरी में जन्म हुआ था, समझ रहे हैं? मैनपुरी उत्तर प्रदेश, आप सभी जान रहे हैं। इनकी जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी से इन्होंने शिक्षा दीक्षा ली, क्या ली? शिक्षा ली। और उपन्यासकार हैं, कहानीकार हैं, ये जरूर इनके बारे में याद रखिएगा। और गीतांजलि श्री को यह पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय लेखिका बन गई हैं। और याद रहे, उपन्यास हिंदी में रेत की समाधि के नाम से उनका छपा था। फिर इसे अमेरिकन ट्रांसलेटर डेजी रॉकवेल ने अंग्रेजी में अनुवाद किया है कि रेत की समाधि। किस बॉलीवुड अभिनेता को फ्रेंच रिवेरा फिल्म फेस्टिवल में एक्सीलेंस इन सिनेमा अवार्ड मिला है? ये आपके अक्षय कुमार, नवाजुद्दीन सिद्दीकी, अमिताभ बच्चन, वरुण धवन। तो इसमें आप लोग जानते होंगे कि कौन है? नवाजुद्दीन सिद्दीकी। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व मासिक धर्म स्वच्छता दिवस कब मनाया जाता है? विश्व मासिक धर्म स्वच्छता दिवस कब मनाया जाता है? ये बाईस मई को, अट्ठाईस मई को, उनतीस मई को या आपका इकतीस मई को? तो ये अट्ठाईस मई को मनाया जाता है। कब? अट्ठाईस मई को मनाया जाता है। तो ये भी आप लोग याद रखा करिएगा। और विश्व मासिक धर्म स्वच्छता दिवस 2030 की, इस मासिक धर्म स्वच्छता दिवस की थीम 2030 तक मासिक धर्म को जीवन का एक सामान्य तथ्य बनाना है, इस बार की थीम रखी गई है, जरूर याद रखिएगा, इससे क्वेश्चन पूछ लेता है। ठीक है, अट्ठाईस मई। किस शहर में भारत के पहले नैनो लिक्विड यूरिया प्लांट का उद्घाटन किया गया है? जोधपुर राजस्थान, नासिक महाराष्ट्र, गांधीनगर गुजरात, झज्जर हरियाणा। तो ये गुजरात में देखने को मिलेगा। कहाँ? गुजरात में। ये आपको मालूम होना चाहिए किस क्रिकेट ने टीम में आईपीएल 2022 का खिताब जीता है? Lucknow Super Giants, Mumbai Indians, Raj Rajasthan Royals, Gujarat Titans. ये आप देखेंगे किसने? गुजरात टाइटंस ने।
डी ऑप्शन। मुंबई का देखिए इस बार कितना बुरा हाल रहा है। आईपीएल में पहली बार मैदान में उतरी गुजरात टीम ने चैंपियनशिप फाइनल में राजस्थान को रॉयल्स को हराकर आईपीएल 2022 का खिताब जीता है। और आईपीएल में 10 टीमों ने हिस्सा लिया था। वैसे इसमें पहले केवल 8 टीमें हिस्सा लेती थी। दो नई टीम, एक तो गुजरात और एक लखनऊ सुपर जायंट्स में शामिल हुई है नई। किन फिल्मों में मशहूर गायक और अभिनेता सिद्धू मूसेवाला का 29 वर्ष की में इनकी हत्या कर दी गई है? तो आप सभी जानते हैं, देखिए ये पंजाबी गायक थे। क्या थे? पंजाबी गायक थे और अच्छे, आप देखिए अच्छे व्यक्ति थे, लेकिन आप देखिए इनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। और पंजाब के बारे में बात करें तो आप सभी जानते हैं कि चंडीगढ़ इसकी राजधानी है। भगवंत मान यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। 1 नवंबर 1966 में इसे राज्य बनाया गया था। विधानसभा में 117 सीटें हैं, राज्यसभा में 7 सीटें हैं, लोकसभा में 13 सीटें हैं आपकी, तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। प्रतिवर्ष हिंदी पत्रकारिता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? हिंदी पत्रकारिता दिवस की बात हो रही है। 31 मई, 30 मई, 28 मई, 25 मई। तो आप सभी जानते हैं कब मनाया जाता है, बताइए कुछ मालूम हो आप लोगों को, वरना मैं तो बैठा ही हुआ हूँ बताने के लिए ही। तो आप सभी जानते हैं कि हिंदी पत्रकारिता दिवस 30 मई को मनाया जाता है। ए बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। क्या? बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। और आपको बता दूं कि 30 मई को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि करीब एक सौ छियानवे वर्ष पहले कलकत्ता से हिंदी का पहला अखबार उदंत मार्तंड का प्रकाशन हुआ था। जिस स्थान में हिंदी का पहला समाचार पत्र उदंत मार्तंड शुरू हुआ था, आज वहाँ निशान तक नहीं बचा हुआ है। आप समझ रहे हैं। और आज देखिए पत्रकारिता की क्या हालत हो चुकी है, आप सभी जानते हैं। और मुझे लगता है देखिए कि क्या बोला जाए पत्रकारिता के बारे में, जितना बोलो उतना कम है। अब आप देखिए कि आप ही लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सही बोल रहा है, ये सही बोल रहा है, वो सही बोल रहा है। क्योंकि आप देखेंगे कि आज ही के दिन, मतलब आप सोचिए कि 30 मई को 1826 में हिंदी का पहला अखबार कोलकाता से साप्ताहिक पत्रिका के रूप में शुरू हुआ था। और कानपुर में जन्मे पेशे से वकील पंडित जुगल किशोर शुक्ल इसके संपादक थे। उदंत मार्तंड मीडिया लोकतंत्र का चौथा स्तंभ आप देखिए, और जो मीडिया सूचकांक आता है इसमें भी हम लोग नीचे से टॉप करते हैं। प्रतिवर्ष विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? और मुझे एक समझ में आज तक नहीं आया कि आप देखिए कि तंबाकू का जो भी प्रोडक्ट आता है उस पर चेतावनी लिखी रहती है, फिर भी हम लोग क्या करते हैं, हम लोग मतलब मुझे मत जोड़िएगा, मैं दूर दूर तक इससे मेरा कोई संबंध नहीं है, लोग खाते पीते हैं, मेरा कहने का मतलब। और इसे 31 मई को तंबाकू के सेवन से होने वाले नुकसान के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है। प्रोटेक्ट द एनवायरनमेंट यानी पर्यावरण की रक्षा करें, इस बार की थीम रखी गई है। 31 मई को मनाया जाता है ना, तो विश्व तंबाकू दिवस इसके बारे में भी याद रखिएगा और दूर रहा करिएगा ऐसी चीज़ों से, मुझे लगता है तभी अच्छा, अच्छी बात है। 30 मई 2022 को किस राज्य, भारत के किस राज्य का 35वां स्थापना दिवस मनाया गया? सिक्किम, गोवा, मणिपुर, केरल। तो आप सभी जानते हैं गोवा तो आप लोगों की जाने की इच्छा भी होती होगी। 30 मई उन्नीस सौ तिरासी को इसे राज्य बनाया गया था। और आप देखेंगे यहाँ की पटना यहाँ की राजधानी है।
और विधानसभा में चालीस सीटें हैं, राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में आपकी दो सीटें हैं। तो ये भी छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन याद रखना चाहिए आपको। प्रसिद्ध व्यक्तित्व कृष्ण कुमार कुन्नत का तिरपन वर्ष की उम्र में डेथ हो गई इनकी। गायक थे, चित्रकार थे, लेखक थे, वैज्ञानिक थे, तो एक फेमस गायक थे। ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, आप सभी लोग जानते होंगे। आप देखिए दो सौ तीन सौ से ज़्यादा इन्होंने लगभग गाने गाए हुए थे। फिल्म माचिस के छोड़ आए हम वो गलियाँ से लेकर हाल में आई फिल्म तिरासी के ये हौसले, इस तरह के इन्होंने गाने गाए कई भाषाओं में। अब देखिए हिंदी, कन्नड़, मलयाली, तेलुगु, मराठी, बंगाली, असमी, गुजराती, कई मूवी, कई इन्होंने क्या दिया है, भाषाओं में काम किया है, गाने गाए हैं। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। हृदयघात, आजकल आप देख रहे हैं कि नए नए मतलब ज़्यादा उम्र भी नहीं है लोगों की, उन्हें भी हार्ट अटैक आ रहा है, हृदयघात हो रहा है। तो स्वास्थ्य पर आप देखिए, खान पान पर ध्यान देना चाहिए मुझे लगता है। इस तरह से देखिए मई महीने में जो भी घटनाएं घटी थी उनसे आपकी परीक्षाओं में कौन से क्वेश्चंस बन सकते हैं, तो उन पर हम लोगों ने एक सामान्य जानकारी ले ली है। और कुछ आपके सुझाव हों, सवाल हों और कुछ कहना हो तो आप लोग ज़रूर नीचे कमेंट में लिखिएगा। और आप लोगों के पास आज़ादी है, बस आप देखिए ऐसे शब्द लिखा करिएगा कि इससे क्या रहे कि आपके परिवार में कोई भी बैठा हुआ है, अगर वो पढ़ रहा है तो उसे शर्मिंदगी महसूस ना हो। ठीक है, चलिए हम लोग मिलते रहेंगे।